A very special good evening to all of you. स्वागत है आपका हमारे चैनल Study With Abhimaan में। तो आज मैं आप लोगों के लिए Polytechnic Entrance Exam 2020 के लिए साइंस के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पे लेकर आया हूँ। तो आज से मैं आप लोगों के लिए साइंस में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पे जितने क्वेश्चंस करवाने वाला हूँ, ये सभी क्वेश्चंस आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। इनमें से कुछ क्वेश्चंस आप लोगों के इस बार के एंट्रेंस एग्जाम में आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पे टोटल 20 क्वेश्चंस करवाने वाला हूँ, जिसमें आप लोगों के फिजिक्स के भी क्वेश्चंस होंगे और केमिस्ट्री के भी क्वेश्चंस होंगे। तो आज ये आपके साइंस की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर सीरीज का पार्ट वन है। अगर आप आगे कहेंगे तो आगे भी मैं इस क्वेश्चन आंसर की सीरीज को कंटिन्यू करूंगा। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हमारा यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि बर्फ का पिघलना कैसा परिवर्तन है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने आप लोगों को पहले ही बताया कि आप लोगों के इस टॉपिक से जो रासायनिक परिवर्तन और भौतिक परिवर्तन है, यहाँ से कई क्वेश्चंस बन जाते हैं और आपके एंट्रेंस एग्जाम में कई बार पूछे भी जा चुके हैं। तो क्वेश्चन यहाँ पे है कि बर्फ का पिघलना कैसा परिवर्तन है। चार ऑप्शंस यहाँ पे दिए हुए हैं। ऑप्शन ए दिया है रासायनिक परिवर्तन, ऑप्शन बी दिया है भौतिक परिवर्तन, ऑप्शन सी दिया है अम्लीय परिवर्तन और ऑप्शन डी दिया है इनमें से कोई नहीं। तो फिर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी भौतिक परिवर्तन। यानी बर्फ का पिघलना कैसा परिवर्तन है, तो बर्फ का पिघलना एक भौतिक परिवर्तन है। तो ऑप्शन बी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, आपके एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जा सकता है। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया कि आज की इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पे जितने क्वेश्चंस कराने वाला हूँ, ये सभी क्वेश्चंस आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि कार्य का सीजीएस मात्रक है।
आपको यहाँ पे देखिए क्वेश्चन दिख रहा होगा, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि कार्य का सीजीएस मात्रक है। चार ऑप्शंस यहाँ पे दिए हुए हैं। ऑप्शन ए दिया है newton metre, option B joule, option C दिया है अर्ग और ऑप्शन डी दिया है इनमें से कोई नहीं। तो मैं आपको बता दूं कि ये क्वेश्चन आपका यूपी Polytechnic Entrance Exam 2018 में ऑलरेडी पूछा जा चुका है। मैं आप लोगों को बता दूं, मात्रक से रिलेटेड क्वेश्चंस आप लोगों से जरूर पूछे जाते हैं, ये ध्यान रखिएगा। और मात्रक के ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बनाई हुई है जहां पे मैंने आपको सभी मात्रक डिटेल में बताए हुए हैं। अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो चैनल पे जाके देख लीजिएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो कार्य का सीजीएस मात्रक क्या होता है? अर्ग होता है, यानी ऑप्शन सी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये भी क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। ये भी क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये भी आपके एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जा चुका है, बहुत पहले पूछा गया है। क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग अमोनिया गैस को सुखाने के लिए किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग अमोनिया गैस को सुखाने के लिए किया जाता है। चार ऑप्शंस यहाँ पे दिए हैं। ऑप्शन ए दिया है सोडा लाइम, ऑप्शन बी दिया है बिना बुझा चूना, ऑप्शन सी दिया है कैल्शियम क्लोराइड और ऑप्शन डी दिया है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी बिना बुझा चूना, यानी अमोनिया गैस को सुखाने के लिए बिना बुझा चूना का प्रयोग करते हैं। अब लिखा हुआ है यहाँ बिना बुझा चूना, तो इसका फॉर्मूला क्या होगा आपको कमेंट करके बताना है। इससे पहले मैंने आपको कई बार इसका फॉर्मूला बताया हुआ है, तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कि बिना बुझा चूना इसका फॉर्मूला क्या होगा, ठीक है। अब चलिए देखते हैं next question, question number four यहाँ पे क्या दिया है। तो क्वेश्चन नंबर फोर, ये क्वेश्चन आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में दो बार पूछा जा चुका है, ठीक है, और बहुत पहले पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। तो ये क्वेश्चन आपका रिपीट होने का पूरा पूरा चांस है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन क्या है यहाँ पे पूछा गया है कि निम्न में से किस तरंग की तरंग दैर्घ्य सबसे कम है, ये आपको यहाँ बताना है। चार ऑप्शंस आप लोगों को दिख रहे होंगे। ऑप्शन ए दिया है पराश्रव्य तरंगे, ऑप्शन बी दिया है रेडियो तरंगे, ऑप्शन सी दिया है प्रकाश तरंगे और ऑप्शन डी दिया है यहाँ पे एक्स किरण, या आप एक्स तरंगे यहाँ पे बोल सकते हैं, ठीक है।
तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी पराश्रव्य तरंगे। ठीक है, अभी ये जो क्वेश्चन मैंने यहाँ पे ऐड किया है, ये चैप्टर मैंने आपको अभी नहीं पढ़ाया है, तो अभी के लिए आप इसका आंसर जान लीजिए कि इसका आंसर क्या होगा, पराश्रव्य तरंगे होगा। और जब चैप्टर पढ़ाऊंगा तो वहां मैं आपको डिटेल में समझा दूंगा। क्वेश्चन था कि निम्न में से किस तरंग की तरंग दैर्घ्य सबसे कम है, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग ऑप्शन ए आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये क्वेश्चन आप लोगों से बहुत पहले पूछा गया है, करीब सन 2000 के पहले आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछा गया था Polytechnic Entrance Exam में। तो ये क्वेश्चन रिपीट होने के पूरे पूरे चांसेस है, ध्यान रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पे क्या दिया है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। क्वेश्चन है कि किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है। क्या पूछा गया है कि किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है। चार ऑप्शंस यहाँ पे दिए हैं। ऑप्शन ए दिया है लाल, ऑप्शन बी पीला, ऑप्शन सी बैंगनी और ऑप्शन डी दिया है इनमें से कोई नहीं। तो ये तो क्वेश्चन मैंने आप लोगों को ऑलरेडी कई बार कराया हुआ है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी बैंगनी। यहाँ पे पूछा क्या गया? यहाँ पे पूछा गया है कि किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग ऑप्शन सी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये आपके इस क्वेश्चन आंसर की सीरीज का पार्ट वन है। यहाँ पे मैंने सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इंक्लूड किए हैं। अगर आप इसका पार्ट टू चाहते हैं तो कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं आप लोगों के लिए आगे भी इस सीरीज को कंटिन्यू रखूंगा। इसमें मैंने यहाँ पे सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को इंक्लूड किया है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी बैंगनी। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। ये भी क्वेश्चन आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन है कि लेंज का नियम किसके संरक्षण से संबंधित है। ये क्वेश्चन आप लोगों ने पढ़ा जरूर होगा। क्वेश्चन है कि लेंज का नियम किसके संरक्षण से संबंधित है। चार ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं। ऑप्शन ए दिया है आवेश, ऑप्शन बी ऊर्जा, ऑप्शन सी द्रव्यमान और ऑप्शन डी दिया है संवेग। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी लेंज का नियम किसके संरक्षण से संबंधित है? ऊर्जा संरक्षण से। ध्यान रखिएगा, लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। ऑप्शन बी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, अब चलिए देखते हैं next question, question number seven.
तो क्वेश्चन नंबर सेवन आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि हाइड्रोजन सल्फाइड गैस की गंध होती है। क्वेश्चन यहाँ पे है कि हाइड्रोजन सल्फाइड गैस की गंध होती है। चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को दिख रहे होंगे। ऑप्शन ए दिया है मछली की, ऑप्शन बी जले हुए सल्फर की, ऑप्शन सी दिया है सड़े हुए अंडे की और ऑप्शन डी दिया है इनमें से कोई नहीं। और ये भी क्वेश्चन आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में ऑलरेडी एक बार पूछा जा चुका है, तो दोबारा भी पूछा जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बताने से पहले मैं आप लोगों को एक बार फिर से एक बात यहाँ पे बताने जा रहा हूँ कि ये जो क्वेश्चन आपका यहाँ पे लिखा है हाइड्रोजन सल्फाइड गैस की गंध होती है, इस क्वेश्चन का आंसर अरिहंत की बुक में गलत दिया हुआ है। इससे पहले भी मैंने आप लोगों को चार से पांच बार बताया है कि इस क्वेश्चन का आंसर अरिहंत की बुक में गलत दिया हुआ है। वहां पे क्या दिया है, मछली की तरह दिया है, जो कि क्या है, रॉन्ग आंसर दिया हुआ है। तो ध्यान रखा कीजिए, कभी-कभी बुक में भी गलत आंसर दिया हुआ होता है, तो चेक करके अच्छे से स्टडी किया कीजिए। वैसे तो मैंने आपको जब ये चैप्टर पढ़ाया था तभी मैंने आप लोगों को बता दिया था कि इस क्वेश्चन का आंसर आपकी बुक में गलत दिया हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी सड़े हुए अंडे की, यानी हाइड्रोजन सल्फाइड गैस की गंध होती है सड़े हुए अंडे की। ध्यान रखिएगा, ऑप्शन सी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे लिखा है हाइड्रोजन सल्फाइड, इसका फॉर्मूला क्या होता है, एच टू एस होता है। देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन सल्फाइड ना लिख के लिख दिया जाएगा कि एच टू एस गैस की गंध होती है। तो यहाँ पे अगर आपको फॉर्मूला नहीं मालूम होगा ना तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे और सिंपल से क्वेश्चन को आप कर देंगे रॉन्ग। तो ध्यान रखिएगा इसका फॉर्मूला क्या होता है, एच टू एस होता है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी सड़े हुए अंडे की। ठीक है, अब चलिए देखते हैं next question, question number eight यहाँ पे क्या दिया है। Question number eight most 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 important question ये आपका है, ध्यान रखिएगा, आप लोगों से पूछा जा सकता है। क्वेश्चन है कि सबसे अधिक अपवर्तनांक होता है। चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को दिख रहे होंगे। ऑप्शन ए दिया है हरे प्रकाश का, ऑप्शन बी दिया है पीले प्रकाश का, ऑप्शन सी दिया है लाल प्रकाश का और ऑप्शन डी दिया है बैंगनी प्रकाश का। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे पहले भी मैंने आपको एक बार कराया हुआ है और ये क्वेश्चन आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में ऑलरेडी पूछा जा चुका है। तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी बैंगनी प्रकाश का। ठीक है, सबसे अधिक अपवर्तनांक होता है बैंगनी प्रकाश का होता है, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग ऑप्शन डी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अब चलिए देखते हैं next question, question number nine यहाँ पे क्या दिया है।
तो क्वेश्चन नंबर नाइन आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। इस क्वेश्चन का आंसर सबसे पहले आप लोग करने की कोशिश कीजिए। ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों को ऑलरेडी कराया है। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से सबसे अधिक ऊष्मीय मान है। आपको यहाँ पे बताना है कि निम्नलिखित में से सबसे अधिक ऊष्मीय मान है। चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को दिख रहे होंगे। ऑप्शन ए दिया है बायोगैस का, ऑप्शन बी दिया है ब्यूटेन का, ऑप्शन सी दिया है मिट्टी के तेल का और ऑप्शन डी दिया हुआ है एथेनॉल का। तो इस क्वेश्चन का आंसर सबसे पहले आप लोग कीजिए, अपना आंसर कीजिए, फिर उसके बाद मैं आपको इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बताऊंगा। तब तक मैं आप लोगों को यहाँ पे एक बात बता देता हूँ। मेरे पास कुछ दिन पहले एक स्टूडेंट का कमेंट आया, वो मुझसे क्या कह रहा था कि सर मुझे आपका पेड कोर्स ज्वाइन करना है। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को कई बार बताया है कि मैं कोई पेड क्लास नहीं चलाता हूं। मैं कितनी बार बताऊं कि मैं कोई पेड क्लास नहीं चलाता हूं, मैं बिल्कुल फ्री में प्रिपरेशन करवाता हूं। मैं इससे पहले भी आप लोगों को कई बार बता चुका हूं। लेकिन कुछ स्टूडेंट्स जो होते हैं, जो नए आते हैं, चैनल से ऐड होते हैं, नए जुड़ते हैं, वो मुझसे बार बार यही पूछते हैं कि सर आप पेड कोर्स चलाते हैं कि नहीं चलाते। मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं कोई पेड कोर्स नहीं चलाता हूं, ना कभी चलाऊंगा। मैं फ्री में बिल्कुल प्रिपरेशन करवाता हूं, ठीक है। आप लोग क्यों पेड कोर्स के चक्कर में फालतू में पड़ते हैं? पेड कोर्स से कोई फ़ायदा नहीं होता। मैंने आप लोगों को कितनी बार बताया, जो चीज़ें आपको फ्री में मिल रही हैं आपको उसके लिए पैसे देने की क्या ज़रूरत है, फालतू में अपने पैसे क्यों बर्बाद करते हैं। तो मैं आप लोगों को बता दूं, आप लोगों को कोई पेड कोर्स लेने की ज़रूरत ही नहीं है। फ्री में आप अपने एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं। मैंने आप लोगों को कई बार बताया कि जो Polytechnic Entrance Exam होता है, ये इतना हाई लेवल का एंट्रेंस एग्जाम नहीं होता कि आपको यहाँ पे पेड कोर्स लेने की ज़रूरत पड़े, ठीक है। ध्यान रखिएगा, फिर से आज मैंने आप लोगों को बता दिया कि मैं जितनी प्रिपरेशन यहाँ पे करवाता हूँ बिल्कुल फ्री में करवाता हूँ, ध्यान रखिएगा। I hope आप लोगों का कंफ्यूजन यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। आपका सिलेक्शन हो जाए वही मेरे लिए बहुत है, ध्यान रखिएगा। मैं यहाँ पे केवल फ्री में क्लासेस करवाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर मैक्सिमम लोगों ने कर लिया होगा। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी ब्यूटेन का, ठीक है। यानी निम्नलिखित में से सबसे अधिक ऊष्मीय मान है ब्यूटेन का है, ऑप्शन के अकॉर्डिंग ऑप्शन बी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जा चुका है। मैं आप लोगों को बता दूं टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस मैंने ऐड किए हैं और ये ऐसे क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे ऐड किए हैं जो आपके एंट्रेंस एग्जाम में बहुत पहले पूछे गए हैं, यानी जो क्वेश्चंस रिपीट होने के जिनके चांसेस हैं वही क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे ऐड किए हुए हैं। तो यहाँ से आपको क्वेश्चंस मिलने के चांसेस है, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन भी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन। तो क्वेश्चन नंबर टेन आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। एक छोटा सा न्यूमेरिकल यहाँ पे दिया है। यहाँ पे लिखा है कि एक लेंस की क्षमता प्लस सिक्स डायोप्टर है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि लेंस, लेंस की जो क्षमता होती है इसका मात्रक क्या होता है, डायोप्टर होता है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे लिखा है कि एक लेंस की क्षमता प्लस सिक्स डायोप्टर है, लेंस की फोकस दूरी है। आपको यहाँ पे फोकस दूरी बतानी है और ऑप्शंस में देखिए यहाँ पे जितने ऑप्शंस आप लोगों के दिए हैं ये आप लोगों के सेंटीमीटर में दिए हुए हैं। तो चलिए इस क्वेश्चन को सबसे पहले मैं आपको सॉल्व करके बताता हूँ आखिर यहाँ पे फॉर्मूला क्या यूज होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर्मूला यूज होगा P is equal to hundred upon F। ये फॉर्मूला क्यों यूज़ किया, क्योंकि देखिए यहाँ पे ऑप्शंस में आपका सभी सेंटीमीटर में दिया हुआ है, तो इसके लिए यही फॉर्मूला यूज़ होता। अभी चैप्टर मैंने आपको पढ़ाया नहीं तो आपको ये समझ में नहीं आएगा, मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करके बता दे रहा हूँ, आप यहीं पे समझ लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे P is equal to आपका हंड्रेड अपॉन एफ, ठीक है, ये फॉर्मूला हम यूज़ करने वाले हैं। मैं एक बार आपको बता दूं, यदि फोकस दूरी सेंटीमीटर में ज्ञात है, ठीक है, जो फोकस दूरी जो है अगर हमें सेंटीमीटर में दी हो, सेंटीमीटर में हमें ज्ञात हो, तब हम इसी फॉर्मूले का यूज करते हैं। तो देखिए आपसे यहाँ पे फोकस दूरी पूछा गया है और ऑप्शंस को चेक कीजिए, यहाँ भी सेंटीमीटर, यहाँ भी सेंटीमीटर, यहाँ भी सेंटीमीटर दिया हुआ है और फिर ऑप्शन डी आपका इनमें से कोई नहीं दिया हुआ है। तो जो सेंटीमीटर दिया है इसी के बेसिस पे हम यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई करने वाले हैं। जो फोकस दूरी है मान लीजिए आपकी सेंटीमीटर में आएगी, क्योंकि सेंटीमीटर में ऑप्शन दिया हुआ है आपका, तो सेंटीमीटर में होती है जब फोकस दूरी, तो फॉर्मूला हम क्या यूज करते हैं, P is equal to hundred upon F, यही यूज करते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं फॉर्मूला साइड में लिख देता हूँ, P is equal to क्या होता है, हंड्रेड अपॉन एफ होता है। ये क्वेश्चन आप लोगों ने क्लास टेंथ में सॉल्व किया होगा, सिंपल सा क्वेश्चन आप लोगों का है। तो देखिए यहाँ पे लेंस की क्षमता कितनी दी है, जो P है यहाँ पे लेंस की क्षमता होगी, ध्यान रखिएगा। तो लेंस की क्षमता प्लस सिक्स डायप्टर हमें दी हुई है, तो P की जगह मैं सिक्स लिखूंगा, इज इक्वल टू हंड्रेड तो आपका ऐसे ही रहेगा। और देखिए आप लोगों से यहाँ पे क्या पूछा गया, फोकस दूरी ना, तो F तो हमें मालूम नहीं है, F तो आपका एज इट इज यहाँ पे हो जाएगा, यानी सिक्स इज इक्वल टू आपका हंड्रेड अपॉन एफ हो गया। तो F को अब हम ले आएंगे आगे, यानी F is equal to आपका क्या हो जाएगा हंड्रेड, और ये सिक्स आ जाएगा आपका अपॉन में। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, ठीक है, क्या कीजिए इसको सॉल्व कर लीजिए। तो यहाँ पे टू फाइव ज़ा टेन और ये जीरो तो रहेगा ही, फिर इसके अलावा टू थ्री ज़ा सिक्स हो जाएगा। अब फिफ्टी बाई थ्री आपका दिया है, इसको आप सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने पर आपको sixteen point six seven centimetre ये आपका करेक्ट आंसर आपको मिल जाएगा। तो ऑप्शन में कहाँ दिया है, ऑप्शन में दिया है ऑप्शन सी में, तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चंस आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो छोटे-छोटे न्यूमेरिकल्स होते हैं ये खास कर पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या दिया हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा, ये भी क्वेश्चन आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में पूछा गया है और बहुत पहले पूछा गया है, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ पे है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस सबसे अधिक सक्रिय वायु प्रदूषक है। क्वेश्चन यहाँ पे है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस सबसे अधिक सक्रिय वायु प्रदूषक है। चार ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, S O two, C O two, C O और एस टू एस दिया हुआ है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग ऑप्शन सी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, सीओ यानी कार्बन मोनोऑक्साइड। क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस सबसे अधिक सक्रिय वायु प्रदूषक है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड। ऑप्शन सी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। स्टार्टिंग में मैंने आपको बता दिया कि जितने क्वेश्चन यहाँ पे करा रहा हूँ सभी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चंस तो आप लोगों से जरूर पूछे जाते हैं। टोटली आपका कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, अगर आपको कॉन्सेप्ट पता होगा ना तो बड़े आसानी से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे। देखिए क्वेश्चन क्या लिखा है, क्वेश्चन यहाँ पे है कि तालाब के किनारे खड़ा व्यक्ति तालाब की तली पर मछली को देखता है, मछली को शूट करने के लिए निशाना लगाना होगा। क्वेश्चन है कि तालाब के किनारे खड़ा व्यक्ति तालाब की तली पर मछली को देखता है, मछली को शूट करने के लिए निशाना लगाना होगा। ये भी क्वेश्चन आपके एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जा चुका है। चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को दिख रहे होंगे। ऑप्शन ए दिया है मछली के कुछ ऊपर, ऑप्शन बी दिया है मछली के कुछ नीचे, ऑप्शन सी दिया है मछली के कुछ दाईं ओर और ऑप्शन डी दिया है मछली के कुछ बाईं ओर। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, अगर आपको कॉन्सेप्ट पता होगा विद इन फाइव सेकंड के अंदर आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे। क्वेश्चन है कि तालाब के किनारे खड़ा व्यक्ति तालाब की तली पर मछली को देखता है, मछली को शूट करने के लिए निशाना लगाना होगा। चार ऑप्शंस आप लोगों को ऑलरेडी यहाँ पे दिख रहे होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बताता हूँ कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी मछली के कुछ नीचे निशाना लगाना होगा। ऐसा क्यों है मैं आपको बता दूं। जैसा कि आप जानते हैं कि पानी में वस्तु अपनी वास्तविक गहराई से कम गहराई पर दिखाई देती है, अतः मछली को शूट करने के लिए निशाना मछली से कुछ नीचे लगाना होगा। ध्यान रखिएगा, यानी ऑप्शन बी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चंस जरूर पूछे जाते हैं क्योंकि ये आपके कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपके एंट्रेंस एग्जाम में ऑलरेडी एक बार पूछा जा चुका है, ठीक है। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या दिया हुआ है।
तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। क्वेश्चन है कि बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस बहुलक पदार्थ का प्रयोग होता है। ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अभी तक पूछा नहीं गया आपके एंट्रेंस एग्जाम में, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन है कि बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस बहुलक पदार्थ का प्रयोग होता है। चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को दिख रहे होंगे। तो सबसे पहले आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर करने की कोशिश कीजिए। इससे पहले भी मैंने आप लोगों को ये क्वेश्चन कराया हुआ है। और एक खास बात मैं आप लोगों को ये बता दूं कि इस क्वेश्चन का आंसर भी अरिहंत की बुक में गलत दिया हुआ है, ध्यान रखिएगा। जब मैंने आपको चैप्टर पढ़ाया था औद्योगिक रसायन यानी इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री, वहां पे मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया था कि इस क्वेश्चन का आंसर भी अरिहंत की बुक में गलत दिया हुआ है। मैं आपको फिर से एक बार बता दे रहा हूं कि आपकी बुक में कई क्वेश्चंस के आंसर्स गलत दिए हुए हैं, तो उनको चेक कर लिया कीजिए। जब पढ़ा कीजिए क्वेश्चन को ना, तो चेक कर लिया कीजिए। वैसे जितने गलत आंसर आप लोगों की बुक में दिए गए थे उसके ऊपर एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दी है, वहां पे मैंने आपको बता दिया है कि अरिहंत की बुक में किन किन क्वेश्चंस के आंसर्स गलत दिए हुए हैं, और ये भी मैंने आप लोगों को बता दिया था। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी केवलार। ठीक है, ऑप्शन सी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस बहुलक पदार्थ का प्रयोग होता है? केवलार का होता है। ऑप्शन सी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैं आपको फिर से बता दे रहा हूं कि अरिहंत की बुक में इस क्वेश्चन का आंसर गलत दिया है। देखिए यहाँ पे आपको जानना बहुत जरूरी है। देखिए अगर बाई चांस यही क्वेश्चन आप लोगों से आपके एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जाता है और अगर आप बुक से पढ़ के जाते हैं और बुक में दिया है गलत आंसर, तो एग्जाम में भी तो गलत करके आएंगे। और एक क्वेश्चन आपका चार नंबर का होता है, सोच लीजिए कितना फर्क पड़ जाएगा, काफी फर्क पड़ेगा। तो ध्यान रखिएगा, अगर जिन लोगों ने अभी तक करेक्शन नहीं किया है तो करेक्ट, करेक्ट कर लीजिएगा। और वैसे जब मैंने आपको चैप्टर पढ़ाया था तो वहां पे मैंने पहले ही बता दिया था कि इस क्वेश्चन का आंसर आपकी बुक में गलत दिया हुआ है। ठीक है, अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या दिया है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। ये भी क्वेश्चन आपके एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जा चुका है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है कि वोल्ट मीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर धारा का मान हो जाएगा। आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिख रहा होगा, क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है कि वोल्ट मीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर धारा का मान हो जाएगा। चार ऑप्शंस यहाँ पे दिए हैं। ऑप्शन ए दिया है अधिक, ऑप्शन बी कम, ऑप्शन सी शून्य या उतना ही रहेगा। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का करेक्ट आंसर बता देता हूं। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी शून्य। तो इसका रीजन क्या है? तो वोल्ट मीटर का प्रतिरोध अत्यधिक उच्च होता है यानी अधिक होता है, अतः वोल्ट मीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर धारा शून्य हो जाएगी, ध्यान रखिएगा। अब यहाँ से एक क्वेश्चन और बनता है, यहाँ पे वोल्ट मीटर की बात हो रही है, यहाँ से एक क्वेश्चन और बनता है। क्वेश्चन क्या बनता है कि आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कितना होता है। यहाँ पे आपसे आदर्श वोल्ट मीटर की बात हो रही है, ध्यान रखिएगा, वोल्ट मीटर नहीं पूछा जा रहा है, पूछा जा रहा है ये कि आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कितना होता है। कमेंट करके इसका आंसर बताइएगा। अभी कुछ दिन पहले ही मैंने आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछा था, मैक्सिमम लोगों ने गलत बताया था, मैक्सिमम क्या सभी लोगों ने गलत बताया था। तो आज कमेंट करके इस क्वेश्चन का आंसर जरूर बताइएगा। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15। तो क्वेश्चन नंबर 15 आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। यहाँ पे क्वेश्चन लिखा है कि नाइट्रोजन आवर्त सारणी में है। चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को दिख रहे होंगे। फर्स्ट वर्ग में है, फोर्थ वर्ग में है, थर्ड वर्ग में है या फिफ्थ वर्ग में है। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है, ध्यान रखिएगा। इससे पहले मैंने आपको ये क्वेश्चन कई बार कराया है, तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। अगर आप लोग सही आंसर देते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर गलत देंगे तो मैं अगले दिन यानी नेक्स्ट डे आपको इस क्वेश्चन का आंसर बता दूंगा और सोल्यूशन भी बता दूंगा। वैसे मैं जानता हूं यहाँ पे सभी लोग करेक्ट देंगे, सिंपल सा क्वेश्चन है, बड़े आसानी से आप लोग सॉल्व कर पाएंगे। इससे पहले भी मैंने आपको ऐसे कई क्वेश्चंस यहाँ पे कराए हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको देना है कमेंट बॉक्स में, ध्यान रखिएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 क्या दिया है। तो क्वेश्चन नंबर 16 टोटली कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ है। क्वेश्चन है कि एक यात्री 15 किलोग्राम भारी अटैची को सिर पर उठाए क्षैतिज सड़क पर 10 मीटर चलता है। यहाँ पे इस लाइन पे फोकस कीजिएगा, क्षैतिज सड़क लिखा हुआ है, क्षैतिज सड़क पर 10 मीटर चलता है, यात्री द्वारा अटैची पर किया गया कार्य है। चार ऑप्शंस आप लोगों को दिख रहे होंगे। ऑप्शन ए दिया है शून्य, ऑप्शन बी 150 जूल, ऑप्शन सी 980 जूल और ऑप्शन डी दिया है 1500 जूल। मैं आप लोगों को बता दूं कि ये क्वेश्चन आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जा चुका है। जो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस होते हैं वो अक्सर आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन आप लोगों यहाँ पे क्वेश्चन आप लोगों को दिख रहा होगा। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 16 का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी शून्य, ठीक है। यानी यात्री द्वारा अटैची पर किया गया जो कार्य होगा वो शून्य होगा। अब यहाँ पे शून्य क्या क्यों हुआ, यहाँ पे शून्य क्यों हुआ, इसका रीजन क्या है, चलिए मैं आपको समझा देता हूँ। क्योंकि अटैची का भार ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर कार्य करता है। ध्यान रखिएगा, क्योंकि अटैची का भार ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर कार्य करता है और इस दिशा में अटैची में कोई विस्थापन नहीं हुआ है, और जब विस्थापन नहीं हुआ है तो अटैची पर किया गया कार्य क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा। तो ये रहा इसका रीजन, इससे पहले मैंने आपको ये बताया हुआ है। ऑप्शन ए आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन तब आया था जब मैंने आपको एक चैप्टर पढ़ाया था, कार्य, ऊर्जा और सामर्थ्य, वहां पे मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया हुआ है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लीजिएगा और इसकी प्रैक्टिस भी कर लीजिएगा। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17। तो क्वेश्चन नंबर 17 आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। ये क्वेश्चन आप लोगों के एंट्रेंस एग्जाम में ऑलरेडी पूछा जा चुका है, बहुत पहले पूछा गया है। तो क्वेश्चन है, यहाँ पे एन एच थ्री होगा, ठीक है, यहाँ पे एन एच लिखा हुआ है, यहाँ पे एन एच थ्री होगा। सबसे पहले यहाँ पे इसको करेक्शन कर लीजिए, यहाँ पे एन एच थ्री होगा, यानी एन एच थ्री गैस में एच सी एल की क्षण ले जाने पर निकलता है। आपको यहाँ बताना है कि एन एच थ्री गैस में एच सी एल की क्षण ले जाने पर निकलता है। चार ऑप्शंस आप लोगों की स्क्रीन पे आप लोगों को दिख रहे होंगे। ऑप्शन ए दिया है भूरा धुआं, ऑप्शन बी दिया है सफ़ेद धुआं, ऑप्शन सी दिया है पीला धुआं और ऑप्शन डी दिया है काला धुआं। तो देखिए ये क्वेश्चन एक बार आपके एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जा चुका है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं आज आपको यहाँ पे ये क्वेश्चन करा रहा हूँ। यहाँ पे क्या पूछा गया है कि एन एच थ्री गैस में एच सी एल की छड़ ले जाने पर निकलता है। चार ऑप्शन आपका दिया हुआ था यहाँ पे। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर 17 का आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी सफेद धुआं, ठीक है। अब एन एच थ्री मतलब अमोनिया, अमोनिया को ही तो हम एन एच थ्री कहते हैं। एन एच थ्री किसका केमिकल फॉर्मूला होता है? अमोनिया का ही तो होता है। तो मैं आप लोगों को बता दूं, देखिए N H three plus H C L, ठीक है, इनकी रिएक्शन होगी तो हमें क्या मिलेगा? N H three plus H C L gives N H four C L, और यहाँ पे सफ़ेद धुआं भी निकलता है, ध्यान रखिएगा क्या, सफ़ेद धुआं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सफ़ेद धुआं, ठीक है। ऑप्शन बी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी एन एच थ्री गैस में एच सी एल की क्षण ले जाने पर निकलता है सफ़ेद धुआं। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसको लिख लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे एन एच थ्री लिखा हुआ है, ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 18 यहाँ पे क्या दिया है। तो क्वेश्चन नंबर 18 आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे दिख रहा होगा। तो क्वेश्चन नंबर 18 यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे क्वेश्चन है कि किसी तत्व का परमाणु क्रमांक 20 है, उसकी संयोजकता होगी। आपको यहाँ पे वैलेंसी बतानी है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि संयोजकता यानी वैलेंसी के ऊपर मैंने एक वीडियो अलग से बनाई हुई है, जहां पे मैंने आपको संयोजकता निकालने के सभी रूल बताए हुए हैं, यानी वैलेंसी निकालने के सभी रूल ऑलरेडी मैंने आप लोगों को बताए हुए हैं। तो अगर अभी तक आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो चैनल पे जाकर देख लीजिएगा, नहीं तो फिर आप इस टाइप के क्वेश्चंस को बिल्कुल सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो मैं आप लोगों को फिर से एक बार बता दे रहा हूं कि जो वैलेंसी निकालने के रूल्स होते हैं वो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिए हैं और मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस भी सॉल्व कराए हुए हैं वैलेंसी से रिलेटेड। तो उस वीडियो को नहीं देखा है तो चैनल पे जाके देख लीजिएगा। तो यहाँ पे चार ऑप्शंस आप लोगों को दिख रहे हैं। ऑप्शन ए दिया है फोर, option B three, option C one और ऑप्शन डी दिया है टू। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी दो। ये इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब ये दो कैसे हुआ, चलिए ये मैं आपको डिटेल में समझा देता हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना होगा, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करना होगा। देखिए परमाणु क्रमांक कितना दिया है, बीस दिया है। तो चलिए सबसे पहले जो परमाणु क्रमांक यानी एटॉमिक नंबर ट्वेंटी दिया है इसका हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते हैं। क्या हो जाएगा, one S two, two S two, two P six, फिर इसके बाद यहाँ पे हो जाएगा थ्री एस टू, फिर इसके बाद थ्री पी सिक्स। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स को काउंट कर लेते हैं, टोटल हमने कितने फिलअप किए। यहाँ पे देखिए दो, दो चार, छः चार दस, दो बारह, छः अट्ठारह, यानी दो की जरूरत और थ्री पी सिक्स के बाद आपका फोर एस टू आ जाएगा। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया कंप्लीट यहाँ पे। तो अब हम इसको जनरल फॉर्म में लिखेंगे। पहले में देखिए दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है, फिर दूसरे में देखिए two S two, two P six, यानी दो और छः आठ। फिर देखिए तीसरे में three S two, three P six, दो और छः आठ। फिर इसके बाद देखिए लास्ट में फोर एस टू, यहाँ पे दो, यानी दो ही इलेक्ट्रॉन तो यहाँ पे हमने फिलअप किए हैं। तो ये हो गया दो आठ आठ दो, यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट हो गया, ठीक है। लेकिन अब हमें यहाँ पे संयोजकता बतानी है, तो संयोजकता कैसे निकालेंगे, तो इसके लिए रूल यहाँ पे क्या अप्लाई होने वाला है वो मैं आपको बता दूं। तो रूल बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। यदि किसी तत्व के बाह्यतम या संयोजी कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या एक से चार तक है तो वही उस तत्व की संयोजकता हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए जो हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किया है, देखिए बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है, तो ये जो आपको दिख रहा है जो यहाँ पे दो है, यही बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या है। और यहाँ पर बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या है, दो है, तो यही दो हो जाएगी वैलेंसी यानी संयोजकता। रूल क्या लगा है एक बार फिर से बता दे रहा हूं। यदि किसी तत्व के बाह्यतम या संयोजी कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या एक से चार तक है, कितने तक, एक से चार तक है, तो वही उस तत्व की संयोजकता हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए जो तत्व आपका दिया है, यहाँ पे बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है, दो है ना, यानी एक से चार के बीच में आ रहा है ना, तो यही जो दो है यही इसकी वैलेंसी हो जाएगी। अगर यहाँ पे दो की जगह बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या चार से अधिक हो जाती, यानी पाँच हो जाती, छः हो जाती, क्या हो जाती, पाँच हो जाती या फिर छः हो जाती, तब क्या होता, तब कुछ नहीं करना होता, आठ में से जो बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती उसको हम लेस कर देते। ये रूल्स मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताए हुए हैं, चैनल पे जाके देख लीजिएगा, आप समझ जाएंगे। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ऑप्शन डी यानी टू हो जाएगा। I hope आप लोग इस क्वेश्चन को समझ पाए होंगे। अब चलिए देखते हैं next question, question number nineteen. Question number nineteen totally आपका कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन, और ये भी क्वेश्चन आपके एंट्रेंस एग्जाम में ऑलरेडी एक बार पूछा जा चुका है। क्वेश्चन क्या है कि कील का एक सिरा नुकीला तथा दूसरा सिरा चौड़ा बनाया जाता है, इसका कारण है। आपको यहाँ पे इसका रीजन बताना है। चार ऑप्शंस आप लोगों को दिख रहे होंगे। ऑप्शन दिया है, ऑप्शन ए आपका दिया है गाड़ने वाले स्थान पर दाब अधिक लगे, ऑप्शन बी दिया है संतुलन बना रहे, ऑप्शन सी दिया है गुरुत्वीय केंद्र चौड़े सिरे के पास हो, और ऑप्शन डी है कि पकड़ने में सुविधा रहे। ये चार ऑप्शंस आप लोगों को दिख रहे होंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बता देता हूं कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी गाड़ने वाले स्थान पर दाब अधिक लगे, यानी कील का एक सिरा नुकीला तथा दूसरा सिरा चौड़ा बनाया जाता है। इसका कारण क्या है कि गाड़ने वाले स्थान पर दाब अधिक लगे, यही आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलिए अब मैं आपको डिटेल में समझा देता हूं ऐसा क्यों है। तो देखिए, लोहे की कील का नुकीला सिरा दीवार या लकड़ी में छेद कर गाड़ने के लिए होता है, जबकि कील का चौड़ा वाला सिरा कील ठोकने के समय हथौड़े से प्रहार करने के लिए होता है। ठीक है, एक बार मैं फिर से बताता हूं आपको कि लोहे की कील का नुकीला सिरा दीवार या लकड़ी में छेद कर गाड़ने के लिए होता है। ठीक है, जबकि कील का चौड़ा वाला सिरा कील ठोकने के समय हथौड़े से प्रहार करने के लिए होता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि क्षेत्रफल बढ़ने पर दाब कम होता है तथा क्षेत्रफल के कम होने से दाब बढ़ता है। जब कील के चौड़े वाले सिरे पर हथौड़े से प्रहार किया जाता है तो कील का दूसरा सिरा जो नुकीला होता है उस पर हथौड़े के प्रहार के द्वारा काफी अधिक दाब कम क्षेत्रफल पर पड़ता है और कम क्षेत्रफल पर अधिक दाब पड़ने के कारण कील आसानी से दीवार या लकड़ी में छेद कर अंदर चली जाती है। तो ये आपका यहाँ पे रीज़न होगा। आप लोगों ने कील कभी ना कभी जरूर ठोकी होगी, आपको पता चल जाएगा क्यों ऐसा होता है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी गाड़ने वाले स्थान पर दाब अधिक लगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, दोबारा आप लोगों से पूछा जा सकता है। अब चलिए देखते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। क्वेश्चन है कि क्लोरीन किस विधि से बनाई जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये भी क्वेश्चन आपके एंट्रेंस एग्जाम में पूछा गया, लेकिन बहुत पहले पूछा गया है। क्वेश्चन है कि क्लोरीन किस विधि से बनाई जाती है। ऑप्शन ए डीकन विधि, ऑप्शन बी हैबर विधि, ऑप्शन सी ऑस्टवाल्ड विधि और ऑप्शन डी मार्क विधि यहाँ पे लिखी हुई है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी डीकन विधि, यानी क्लोरीन किस विधि से बनाई जाती है? डीकन विधि से बनाई जाती है। ऑप्शन ए आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आज की इस वीडियो में मैंने आपको ट्वेंटी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराए हुए हैं। अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं समझ में आया हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। इन क्वेश्चंस को अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि इस सीरीज़ को मैं कंटिन्यू रखूं तो कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा, ताकि मैं आपको यहाँ पे बीस क्वेश्चन रोज करवाऊं जो आपके एंट्रेंस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो। ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो अगर आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल Study With Abhimaan को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.